हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छे चल रही होगी। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 4 और 5 गणित विषय की आपकी workbook 2024-25 के कार्यपत्रक 57 से लेकर कार्यपत्रक 60 तक हल करना सीखेंगे। प्रिय बच्चों, कार्यपत्रक 1 से लेकर 56 तक और आकलन 1 से लेकर आकलन 6 तक सभी को मैंने बहुत अच्छे से हल करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, या फिर आप सभी प्यारे विद्यार्थी चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। कार्यपत्रक 57 में हम सीखेंगे बार बार जोड़ने की क्रिया द्वारा गुणन संक्रिया की समझ बना पाना, यानी हम बार बार जोड़कर कैसे किसी संख्या को जो गुणनफल है उसका मान हम आसानी से निकाल सकते हैं। देखो पहला प्रश्न, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आपके सामने देखो 1 2 3 4 5, एक लाइन में कितने फूल है? 5 फूल। और टोटल कितनी लाइन है? 5 लाइन है। एक लाइन के अंदर 5 फूल है और टोटल आपकी 5 लाइन है। तो सबका जो जोड़ होगा वो कितना होगा? तो देखो सबका जोड़ होगा 5 प्लस 5 प्लस 5 प्लस 5 प्लस 5, यानी हमने 5 को कितनी बार जोड़ा? हमने 5 को 5 बार जोड़ा। तो इसी को मैं ऐसे लिख सकता हूं 5 गुणा 5, कि 5 को हमने 5 बार जोड़ा है, इसका मतलब हम 5 का 5 से गुणा कर दें तो कितना आएगा? 25 फूल। यानी यहां पर कुल कितने फूल हैं? 25 फूल हैं। दूसरा चित्र है कुल कितनी बोतलें हैं। देखो एक लाइन में कितनी बोतलें दिख रही हैं? 1 2 3 4। एक लाइन में कितनी बोतलें हैं? 4। लाइन कितनी है? देखो 1 2 3 4 5 और 6। लाइन कितनी है? 6 लाइन। और एक बोतल में कितनी, एक लाइन में कितनी बोतल है? 4 बोतल। तो बच्चों मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं 4 गुना 6, कि भाई एक लाइन के अंदर 4 बोतल हैं और कुल कितनी लाइन है? तो कुल आपकी 6 लाइन है। तो 4 गुना 6 कितनी हो जाएगी? 24 बोतलें। कुल कितनी बोतल होगी? 24 बोतलें। आगे देखो अंडे कितने हैं। देखो एक लाइन में कितने अंडे हैं? 1 2 3 4 और 5। एक लाइन में 5 अंडे हैं। कुल कितनी लाइन है? देखो कुल लाइन है आपके पास 6, तो 5, एक लाइन में 5 है और लाइन कितनी है? 6 है, तो 5 गुना 6 यानी कुल कितने अंडे हो गए? 30 अंडे हो गए। आगे हल कीजिए। देखो 8 को कितनी बार जोड़ रहे हैं? 3 बार। तो मैं लिख सकता हूं 3 गुणा 8 कितना हो जाएगा? 24। 3 को कितनी बार जोड़ रहे हैं? 5 बार, तो 5 गुणा 3 कितना हो जाएगा? 15। 30 को कितनी बार जोड़ रहे हैं? 3 बार, तो 3 गुणा 30 कितना हो जाएगा? 90।
सात को कितनी बार जोड़ रहे हैं? छह बार। छह गुणा सात कितना होगा? बयालीस। कितना हो जाएगा? बयालीस। बारह को कितनी बार जोड़ रहे हैं? चार बार। चार गुणा बारह कितना हो जाएगा? अड़तालीस। छह को कितनी बार जोड़ रहे हैं? तीन बार। तीन गुणा छह कितना हो जाएगा? अठारह हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीन, रामू बिस्किट के चार पैकेट लेकर आया। कितने पैकेट? चार। हर पैकेट में चार बिस्कुट है, तो रामू ने कुल कितने बिस्कुट खरीदे? तो लिखेंगे कि रामू ने रामू ने कुल बिस्किट खरीदे। देखो चार पैकेट ले आए हैं, एक पैकेट में कितने हैं? चार हैं, तो कुल मिला के कितने हो गए? सोलह बिस्किट हो गए। कितने हो गए? कुल मिला के आपके सोलह बिस्किट हो गए। यह था कार्यपत्रक सत्तावन। आगे बढ़ते हैं बच्चों, कार्यपत्रक अट्ठावन। यहां पर भी क्या सीखना है? बार बार जोड़ने की क्रिया द्वारा गुणन को बना पाना, गुणन तथ्य यानी पहाड़ों को बना पाना। देखो पहला प्रश्न है, बार बार जोड़कर आप दो, तीन, चार, पांच और दस का पहाड़ा लिखिए। तो देखें, जैसे दो का पहाड़ा, दो एकम दो, कितनी बार जोड़ा दो को? एक बार। दो दूनी चार, दो को कितनी बार जोड़ा? दो बार। दो तिया छह, दो को कितनी बार जोड़ा? तीन बार। फिर दो चौक आठ, दो को कितनी बार जोड़ना पड़ेगा? चार बार। तो दो को कितनी बार जोड़ेंगे हम यहाँ पर? चार बार। फिर दो पंजे दस, दो को कितनी बार जोड़ेंगे? पांच बार। तो दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो। फिर दो छिंग बारह, दो को कितनी बार जोड़ेंगे? छह बार। तो ऐसे आप लिख लेना, यहाँ पर संख्या समाएगी नहीं लगभग, ये छह बार। फिर दो सते चौदह, तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट लिख सकता हूँ दो को सात से गुणा करना है, या हम कहेंगे कि दो को कितनी बार जोड़ना है? दो को आपको सात बार जोड़ना है। तो ये हमने दो को सात बार जोड़ दिया। फिर दो अट्टे सोलह, दो को कितनी बार जोड़ना है? आठ बार। तो यहाँ पर दो को आप आठ बार जोड़ेंगे, चार बार हो गया, पांच बार, छह बार, सात बार और आठ बार। फिर दो नम अट्ठारह, दो को कितनी बार जोड़ना है? नौ बार। तो दो को आप नौ बार जोड़ देंगे, कितनी बार जोड़ेंगे? नौ बार। और दो धाम बीस, दो को कितनी बार जोड़ेंगे? दस बार। आगे समझ में? तो इस तरह हम बार बार जोड़कर भी संख्याओं के पहाड़े बना सकते हैं। ठीक, इसी तरह चार का पहाड़ा लिखना है। तो देखो चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार सौ सोलह, चार पंजे बीस, चार चिंग चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार अट्ठे बत्तीस, चार नम छत्तीस और चार धाम चालीस। आप देखो चार एकम चार तो चार, चार दूनी आठ, चार को कितनी बार जोड़ना है? दो बार। चार तिया बारह, चार को कितनी बार जोड़ना है? तीन बार। चार सौ सोलह, चार को कितनी बार जोड़ना है? चार बार।
फिर चार पंजे बीस, चार को कितनी बार जोड़ना है? पांच बार। फिर चार छह चौबीस, चार को कितनी बार जोड़ना है? छह बार, चार को छह बार। चार सत्ते अट्ठाईस, चार को कितनी बार? सात बार, ठीक है। फिर चार अट्ठे बत्तीस, चार को कितनी बार? आठ बार, चार को हम जोड़ेंगे आठ बार। फिर चार नम छत्तीस, चार को कितनी बार जोड़ेंगे? नौ बार, ठीक है। और चार दाम चालीस, चार को कितनी बार जोड़ेंगे? चार को जोड़ेंगे हम दस बार। छह बार हो गया, सात बार, आठ बार, नौ बार और दस बार। ठीक इसी तरह पांच का पाड़ा लिख देंगे, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, पांच तिया पंद्रह, पांच सौ बीस, पांच पंजे पच्चीस, पांच अंक पांच अंक तीस, ठीक है, पांच अंक तीस। यहाँ पर क्या लिखेंगे? पांच अंक तीस। फिर पांच सत्ते पैंतीस, पांच अट्ठे चालीस, पांच नम पैंतालीस और पांच दाम पचास। अब यहाँ पर पांच एक बार लिखना है, फिर पांच को दो बार जोड़ना है, फिर पांच को तीन बार जोड़ना है, फिर पांच को चार बार जोड़ना है, फिर पांच को पांच बार जोड़ना है, फिर पांच को छह बार जोड़ना है, फिर पांच को सात बार जोड़ना है, फिर आठ बार, फिर नौ बार और फिर दस बार। फिर दस का पहाड़ा, दस एकम दस, दस दूनी बीस, दस तिया तीस, दस चौक चालीस, दस पंजे पचास, दस सिंह साठ, दस सत्ते सत्तर, दस अट्ठे अस्सी, दस नाम नब्बे और दस दाम सौ। आप जोड़ के लिख लेना, दस को एक बार, दस को दो बार, दस को तीन बार, दस को चार बार, है ना। इसी तरह दस को पांच बार, दस को छह बार, दस को सात बार, दस को आठ बार, दस को नौ बार और दस को दस बार। यहाँ पर जगह कम है तो मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा। आगे देखो, दस और तेरह का पाड़ा लिखकर उनके जोड़ द्वारा तेरह का पाड़ा बनाओ। तो देखो दस और तीन को जोड़ा कितना हो गया? तेरह। बीस और छह को जोड़ा छब्बीस, तीस और नौ को जोड़ा उनचालीस, चालीस और बारह को जोड़ा बावन, पचास और पंद्रह को जोड़ा पैंसठ, साठ और अठारह को जोड़ा अठहत्तर, सत्तर और इक्कीस को जोड़ा इक्यानवे, अस्सी और चौबीस को जोड़ा एक सौ चार, नब्बे और सत्ताईस को जोड़ा एक सौ सत्रह, सौ और तीस का जोड़ा तो एक सौ तीस। तो पहले हमने क्या किया, पहले हमने दस का पाड़ा लिखा, फिर हमने तीन का पहाड़ा लिखा, फिर हमने दोनों को जोड़ दिया, तो किसका पहाड़ा मिल गया हमारे पास? हमें तेरह का पहाड़ा मिल गया।
इसी तरह आप तेरह और नौ का पहाड़ा लिखकर इनके घटाव के द्वारा चार का पहाड़ा बनाओ। तो देखो तेरह का पहाड़ा लिख देंगे, तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, तेरह चौक बावन, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह छिंग अठहत्तर, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह आठ एक सौ चार, तेरह नम एक सौ सत्रह, तेरह धाम एक सौ तीस। नौ का नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, नौ पंजे पैंतालीस, नौ छिंग चौवन, नौ सत्ते तिरसठ, नौ अट्टे बहत्तर, नमे नमे इक्यासी और नौ धाम नब्बे, है ना, नौ धाम नब्बे। अब क्या करना है, घटाव करना है। तो देखो तेरह में से नौ गया तो कितना आएगा, चार। छब्बीस में से अठारह गया तो कितना आएगा, आठ। उनचालीस में से सत्ताईस गया तो बारह, बावन में से छब्बीस गया तो सोलह, पैंसठ में से पैंतालीस गया तो बीस, अठहत्तर में से चौवन गया तो चौबीस, इक्यानवे में से तिरसठ गया तो अट्ठाईस, एक सौ चार में से बहत्तर गया तो बत्तीस, एक सौ सत्तर में से इक्यासी गया तो छत्तीस और एक सौ तीस में से नब्बे गया तो चालीस। इस तरह हमने पहले तेरह का पहाड़ा लिखा, फिर नौ का लिखा, फिर तेरह के पहाड़े में से नौ के पहाड़े को घटा दिया तो हमें किसका पहाड़ा मिल गया, चार का पहाड़ा मिल गया। आगे बढ़े बच्चों, कार्यपत्रक उनसाठ दिया हुआ है, दैनिक जीवन की समस्याओं को हल करने में गुणा की समझ बना पाना। देखो कक्षा में पांच दरिया हैं, एक दरी पर पांच बच्चे बैठ सकते हैं, तो कक्षा में कितने बच्चे दरी पर बैठ सकते हैं? देखो कितनी दरिया है, पांच, एक दो तीन चार और पांच। एक दरी पे कितने बच्चे हैं, पांच बच्चे हैं। तो कक्षा में कुल कितने बच्चे हैं, तो हम लिखेंगे कि कक्षा में कुल बच्चे, कुल बच्चे, देखो पांच गुना पांच, पांच दरी है, एक दरी पे पांच बच्चे हैं, तो पांच गुना पांच यानी कि पच्चीस। दूसरा, सबीना फूल के तीन गुच्छे लेकर आई, प्रत्येक गुच्छे में चार फूल हैं, तो सबीना के पास कुल कितने फूल हैं? लिखेंगे सबीना के पास कुल फूल, सबीना के पास कुल फूल, देखो तीन तीन गुच्छे हैं तो तीन गुना, एक में कितने हैं चार, तो तीन गुना चार यानी कि कुल बारह फूल है। तीसरा, एक रेल के डिब्बे में आठ पहिए हैं, छह डिब्बों में कितने पहिए होंगे? लिखेंगे छह डिब्बों में कुल पहिए, छह डिब्बों में कुल पहिए। देखो एक डिब्बे में कितने हैं आठ, तो छह में कितने होंगे आठ गुणा छह यानी कि अड़तालीस। चौथा, एक किताब में चौसठ पन्ने हैं, ऐसी ही आठ किताबों में कितने पन्ने हैं? लिखेंगे आठ किताबों में कुल पन्ने, आठ किताबों में कुल पन्ने। देखो किताब कितनी है? आठ। एक किताब में कितने हैं? चौसठ। चौसठ का आठ से गुणा करेंगे। देखो चौसठ गुणा आठ, आठ चौक बत्तीस का दो हासिल तीन, आठ चिंग अड़तालीस और तीन इक्यावन, पांच सौ बारह। पांचवा, विद्यार्थियों की छह कतारें हैं, प्रत्येक कतार में सत्रह बच्चे हैं, तो विद्यालय में कुल कितने विद्यार्थी हैं? लिखेंगे विद्यालय में कुल विद्यार्थी, विद्यालय में कुल विद्यार्थी, लाइन कितनी है? छह, एक लाइन में सत्रह बच्चे, सत्रह गुणा छह एक सौ दो बच्चे। अगला, सविता ने बारह टाइलों को इस प्रकार जमाया है कि जमाई गई टाइलों को देखकर खाली स्थान में भरिए। देखो यहां पर दो दो की कितनी लाइन है? दो दो की छह लाइन है। दो दो की कितनी लाइन है? दो दो की छह लाइन है। तो यहां पर हम लिख सकते हैं दो गुणा छह। दूसरे में देखो, दूसरे में छह छह की दो लाइनें हैं, छह गुणा दो। तीसरे में देखो कितनी आपके तीन तीन की, सॉरी चार चार की तीन लाइन है, तो चार गुणा तीन, सबका मतलब कितना होगा? सबका मतलब बारह ही होगा। तो यानी बारह टाइलों को हम इन अलग अलग तरीकों से क्या कर सकते हैं? जमा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, कार्यपत्रक साठ, बराबर बराबर बंटवारे द्वारा भाग की समझ विकसित कर पाना। पहला है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। छह रोटियों को तीन बच्चों में बराबर बांटा गया है, तो प्रत्येक बच्चे को कितनी रोटियां मिली? देखो प्रत्येक बच्चे को कितनी मिली है? दो रोटियां मिली हैं। कैसे पता लगा? कुल रोटियां कितनी थी? छह, बच्चे कितने थे? तीन। छह में बच्चों भाग दिया तीन का, तो प्रत्येक बच्चे को कितनी रोटी मिलेगी? दो रोटी मिलेगी। दूसरा, छह पेन है और दो बच्चों में बराबर बराबर बांटनी है, तो प्रत्येक बच्चे को कितनी मिलेगी? छह भाग दो, बच्चों दो तिया छह, यानी प्रत्येक बच्चे को तीन तीन पेन मिलेगी। तीसरा, मां चिड़िया बारह दाने लेकर आई, उन्हें चार बच्चों में बराबर बांटना है, तो कुल दाने बारह हैं, बच्चे कितने हैं? चार। बारह में चार का भाग दिया, चार तिया बारह, तीन आ गए। प्रत्येक बच्चे को कितने दाने मिलेंगे? तीन तीन दाने मिलेंगे। तीन पहले बच्चे को, तीन दूसरे बच्चे को, तीन तीसरे बच्चे को और तीन दाने चौथे बच्चे को। चौथा, छह केले हैं, तीन बंदर हैं, तो छह भाग तीन, प्रत्येक बंदर को कितने केले मिलेंगे? दो दो केले मिलेंगे। ये दो केले पहले बंदर को, ये दो केले दूसरे बंदर को और ये दो केले आपके तीसरे बंदर को। तो इस तरह बच्चों हमने आज की इस क्लास में कार्यपत्रक 57 से लेकर कार्यपत्रक 60 तक सभी को बहुत अच्छे से हल करा दिया है। उम्मीद करता हूं सभी कार्यपत्रक आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।